Everyone, this is Riya Sharma and welcome to my YouTube channel. So आज की हमारी ये वीडियो जो रहने वाली है वो है एचपी कैबिनेट में आज रिसेंटली रिक्रूटमेंट्स को लेकर के कुछ एक डिसीज़न लिए गए हैं और उसमें क्लास थ्री के पोस्ट में जैसे कि क्लर्क्स हो गए, जोआ आईटी हो गया, जेबीटीज़ हो गए, ठीक है, जो हमारे पास में टीचिंग पोस्ट होती हैं, तो उनको लेकर के कुछ एक जो डिसीज़न लिए गए हैं स्पेशली फॉर क्लास थ्री, उनको हम आज जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो अब से हमारे पास में जो क्लास थ्री की पोस्ट के लिए जो एग्ज़ाम होगा वो दो तरीके से लिया जाएगा, या तो वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा या फिर हमारे पास में वो ऑफलाइन टेस्ट की फॉर्म में रिटन एग्जामिनेशन लिया जाएगा। और साथ ही साथ इसको जो है हमारे पास में टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाएगा, एज यू कैन सी. ठीक है, you can see two types में पेपर को डिवाइड किया जाएगा और साथ ही में इसमें मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चंस जो है वो रखे गए होंगे और साथ में नेगेटिव मार्किंग भी अब क्लास थ्री के एग्जाम्स के लिए होगी। ठीक है, जितने भी हमारे पास में इनकरेक्ट या रॉन्ग आंसर्स हम करेंगे टिक, उनके लिए हमारे पास में नेगेटिव मार्किंग रहेगी। बात करें पेपर वन की, जो कि क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा या फिर ऑफलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट हो सकता है, जो कि एक घंटे के ड्यूरेशन का होगा और सौ मार्क्स का ये टेस्ट लिया जाएगा। ठीक है, तो इसमें जो डिवीज़न की गई है इसको चार खंडों में बांटा गया है। सौ नंबर का ये पेपर होगा, तो इसमें जो हमारे पास में जनरल नॉलेज हिमाचल प्रदेश का है उसको तीस अंकों में कवर किया जाएगा। उसके बाद में नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स, जो करंट अफेयर्स हमारे पास में आ जाते हैं और जीके आ जाता है इंडिया का या फिर नेशनल और इंटरनेशनल दोनों लेवल्स का, उसको आप थर्टी मार्क्स में रखिए। ठीक है, तो तीस अंक का हिमाचल का जीके, तीस अंक का नेशनल इंटरनेशनल का करंट अफेयर्स और जीके, और हमारे पास में बीस अंक की हिंदी लैंग्वेज से रिलेटेड नॉलेज और इंग्लिश लैंग्वेज की नॉलेज भी बीस अंकों में कवर की जाएगी। इस तरीके से सौ नंबर का पेपर जो है वो हमारा कंप्लीट होगा, जो कि क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। एज यू कैन सी इसमें हमारे पास में पैंतीस प्रतिशत अंक हमें लाने होंगे ताकि हम पेपर टू हमारा तभी चेक होगा। ठीक है, बात करें पेपर टू की तो इसको हम सैट के नाम से जानेंगे, जिसको कि सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट कहा जाएगा। दो घंटे के ड्यूरेशन का ये टेस्ट होगा और अगेन सौ अंकों का ये टेस्ट होगा। ठीक है, और जिस तरीके का हमारा सिलेबस डिज़ाइन किया गया है कमीशन के लिए अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड जो एरिया हमारा होगा, फील्ड जो होगी, उसी के आधार पर जो है इसको लिया जाएगा। ठीक है, और इसको हम सिंगल स्लॉट में या फिर मल्टीपल स्लॉट्स में रख सकते हैं, डिफरेंट स्लॉट्स में, जैसे कि इवनिंग शिफ्ट हो गई, मॉर्निंग टाइम पे हो गया। ठीक है, डिपेंड करेगा कि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स जिन्होंने इसको फिल किया है और जितने हमारे पास में कंप्यूटर की अवेलेबिलिटी है।
Commission के पास में इसको कंडक्ट करवाने के लिए, ठीक है, तो उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि कितने नंबर ऑफ स्लॉट्स में इसको कवर किया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि हमारे पास में कैंडिडेट्स की सिलेक्शन किस बेसिस पर होगी। तो एक से लेकर के पाँच अगर हमारे पास में वैकेंट पोस्ट हैं, यानी कि नंबर ऑफ पोस्ट अगर हमारे पास में एक से पाँच के बीच में निकलती हैं, तो इसमें one plus two plus two, ठीक है, यानी कि एक पोस्ट के लिए हमारे पास में टोटल पाँच कैंडिडेट्स जो है वो सिलेक्ट किए जाएंगे, जिनका कि जिनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। इसमें रेशो का मतलब प्लस है, ठीक है, तो one plus two plus two करके जो है वो कैंडिडेट्स को आ, बुलाया जाएगा, ठीक है, उनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। और अगर छः से ऊपर है तो उनमें एक पोस्ट के लिए तीन जो हमारे पास में कैंडिडेट्स हैं वो बुलाए जाएंगे। इसके बाद में बात करें कि अगर मान लीजिए कि हमारे पास में टाई हो जाता है, टाई किस तरीके से कि दो कैंडिडेट्स के, ये जो हमारे पास में सेकंड पेपर है ये मेरिट बेस्ड होगा, ठीक है। जो हमारे पास में पेपर टू है जिसको सेट नाम दिया गया है, दो घंटे का और सौ नंबर का जो पेपर है जो सेकंड शिफ्ट में होने वाला है, तो ये हमारे पास में मेरिट बेस्ड टेस्ट होगा। और अगर इसमें किसी के अंक बराबर आते हैं, ठीक है, अगर इसमें मेरिट में, तो हमारे पास में जो पेपर वन हमने दिया है उसके मार्क्स को चेक किया जाएगा, जिसने पेपर वन में ज़्यादा अंक लिए होंगे उसको प्रेफर किया जाएगा। और मान लीजिए कि पेपर टू और पेपर वन दोनों में ही जो कैंडिडेट्स टाई कर रहे हैं उनके मार्क्स इक्वल हैं, तो हमारे पास में जो लास्ट क्वालिफाइंग एलिजिबिलिटी के लिए जो पेपर होगा ना उसके मार्क्स को देखा जाएगा, उसमें जिसके ज़्यादा होंगे उसको ले लिया जाएगा। और अगर मान लीजिए कि उस तीसरी सिचुएशन में भी वहाँ पे टाई हो जाता है तो जिसकी उम्र ज़्यादा होगी उसको जो है वो कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास में क्लास थ्री की पोस्ट के लिए जो है वो आज के दिन में जो डिसीज़न लिया गया है वो है, ठीक है। I hope आपको वीडियो में समझ आया होगा कि किस तरीके से हमारी क्लास थ्री की पोस्ट के लिए जो है वो Commission अब से कंडक्ट किया जाएगा। दो पेपर होंगे, फर्स्ट जो है वो क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, सेकंड वन जो है वो मेरिट बेस्ड होगा, ठीक है। फर्स्ट पेपर में चार सेक्शन बनाए गए हैं, एक घंटे का पेपर, सौ अंक का पेपर, जिसमें कि जी के हिमाचल का तीस अंक का, नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स जो है वो तीस अंक के होंगे, हिंदी लैंग्वेज से रिलेटेड नॉलेज जो है वो बीस अंकों में और इंग्लिश लैंग्वेज को बीस अंकों में कवर किया जाएगा। क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, पैंतीस प्रतिशत अंक हमें इसमें लाने होंगे। पेपर टू में हमारा तभी चेक होगा अगर हमारा पेपर वन क्वालिफाई हो जाएगा। पेपर टू को नाम दिया गया है सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट, और जो हमारे पास में Commission के लिए सिलेबस रखा गया है अपनी फील्ड से रिलेटेड उसको इसमें चेक किया जाएगा। ये भी अगेन सौ अंक का पेपर होगा लेकिन दो घंटे का होगा। नंबर ऑफ शिफ्ट या फिर स्लॉट जो है वो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स और हमारे पास में कंप्यूटर्स की अवेलेबिलिटी किस हिसाब से है Commission के पास में उसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। और बाकी तो मैंने आपको बता ही दिया कि अगर एक से लेकर के पाँच पोस्टें निकलती हैं तो एक पोस्ट के लिए पाँच कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और अगर हमारे पास में छः से ऊपर नंबर ऑफ़ पोस्ट जो है वो निकाली जाती हैं तो एक पोस्ट के लिए तीन कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। रेशो यहाँ पर प्लस होगा, ठीक है। उसके बाद में हमने बात की कि अगर हमारे पास में पेपर वन किसी ने क्वालिफाई किया है और सेकंड पेपर में दो इंसान जो है वो दो कैंडिडेट्स जो वो टाई कर रहे हैं तो उनका पेपर वन देखा जाएगा। पेपर वन में जिसके मार्क्स ज़्यादा होंगे उसको सिलेक्ट किया जाएगा। और अगर मान लीजिए कि पेपर वन में भी इक्वल स्कोर उनके आए हैं तो लास्ट जो क्वालिफाइंग हमारा पेपर था उसमें जिसके ज़्यादा मार्क्स होंगे उसको सिलेक्ट किया जाएगा। और अगर वहाँ पर भी टाई हो जाता है तो एज के बेसिस पर जो है वो जो ज़्यादा एज का होगा, ठीक है, उसको जो है वो सिलेक्ट किया जाएगा। Thank you so much for watching the video. I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you so much, bye bye, stay tuned.